हेलो दोस्तों, आज हम पढ़ेंगे class7 की इंग्लिश रीडर का chapter number 7 The Lost Camel. इसके पहले के 6 चैप्टर्स हम पढ़ चुके हैं, उसका एक्सप्लेनेशन भी देख चुके हैं और उसकी एक्सरसाइज भी देख चुके हैं। आज हम देखने वाले हैं chapter number 7 The Lost Camel, जिसका फर्स्ट क्वेश्चन है, can you recognise the footprint of an animal? क्या आप किसी एनिमल के फुटप्रिंट को पहचान सकते हैं? See the sketches of this footprint and find out who they belongs to. ये जो स्केचेस नीचे देकर रखे हैं, आप इन्हें देखिए और पहचानिए कि ये किन के फुटप्रिंट्स हैं। Choose from the given words and write them in the blank space. इनमें से कोई एक वर्ड चूज़ कीजिए और जो ब्लैंक स्पेस दे रखी है उनमें आप इसको फिल कीजिए। तो हम चैप्टर को शुरू करते हैं। Two merchants were searching for their lost camel in desert. दो जो व्यापारी हैं, मर्चेंट मतलब व्यापारी, were searching for their lost camel in desert. Desert मतलब मरुस्थल। वो मरुस्थल में अपने ऊँट को सर्च कर रहे थे, ढूंढ रहे थे। They met an old man on the way, और वो वहाँ पर एक बूढ़े आदमी से मिले। They ask him whatever he had seen a camel. They asked him whether he had seen a camel. उन्होंने पूछा कि क्या आपने कहीं पर एक ऊंट को देखा है? कैमल मतलब ऊंट। The old man in turn ask more questions. तो उन ओल्ड मैन ने उनसे और भी ज़्यादा क्वेश्चंस करने शुरू कर दिए। It is an old animal. क्या वह एक बूढ़ा एनिमल है? ही आस्क, ओल्ड मैन ने पूछा। द ऑनर सेड इट वॉज, कि हाँ वह तो बूढ़ा ही था। It is it lame in one leg. क्या वह एक पैर से लंगड़ा है? लैम मतलब लंगड़ा। Ask the old man. Old man ने दोबारा पूछा। The merchant said it was. Merchant मतलब व्यापारियों ने कहा हाँ वो एक पैर से लंगड़ा भी था। It is blind in the left eye. क्या वह एक आंख से, बाईं आंख से, लेफ्ट मतलब बाईं और राइट मतलब दाईं आंख, ब्लाइंड मतलब अंधा होना, क्या वह अपनी बाईं आंख से अंधा था? The old man ask again. Old man ने दोबारा क्वेश्चन किया, पूछा। The owners were a little surprise. तो वो जो दोनों व्यापारी थे, मतलब, अ, कैमल के जो ऑनर थे, मालिक थे, वो बहुत ज़्यादा आश्चर्यचकित हुए। सरप्राइज मतलब आश्चर्यचकित होना। They said the animal was indeed blind in the left eye. Have you seen the animal? आप कैसे कह सकते हैं कि जो एनिमल है वो लेफ्ट आई से ही, अ, ब्लाइंड था? Have you seen the animal? क्या तुमने वो एनिमल को देखा है? They ask the old man. उन्होंने ओल्ड मैन से पूछा।
Without answering the old man said to said to them कोई भी जवाब दिए बगैर ही जो बूढ़ा आदमी था उन्होंने उनसे कहा Is the animal carrying wheat on one side for its back क्या उस ऊँट ने, क्या उस ऊँट ने कोई सा सामान अपनी जो एक साइड थी वो मतलब वीट मतलब होता है गेहूँ, क्या उस ऊँट ने गेहूँ को अपनी पीठ पर लाद रखा था? The owner said that it was true. Owner ने कहा कि हाँ, ये बिल्कुल सही है। Now they were sure that the old man had seen the animal and perhaps taken the goods. अब उन्हें लगा कि हाँ, अब तो पक्का ही इस बूढ़े आदमी ने हमारे जानवर को देखा है और इसने सारा ही सामान चुरा लिया है। The old man continued, isn't the camel carrying honey on the other side? और ओल्ड मैन ने आगे क्वेश्चन किया, और जहाँ तक मैं कह कह रहा हूँ, कहना चाहता हूँ कि जो कैमल था उसने क्या एक साइड पर हनी मतलब कि शहद अपनी पीठ पर लाद रखा था? The owner caught hold of the old man and asked him angrily, have you stolen the good and killed the animal? जो तो दोनों मालिक थे उन्होंने उसको पकड़ लिया। कैच का थर्ड फॉर्म होता है कॉच। उन्होंने उसको पकड़ लिया और उससे पूछने लगे गुस्से में, एंग्रीली मतलब गुस्से में, हैव यू स्टोलन, स्टोलन मतलब कि चुराना, the goods and kill the animal, क्या तुमने वो सारा सामान चुरा लिया है और एनिमल को मार दिया है? किल मतलब मारना। I have not seen the animal said the old man calmly. तो मैंने तुम्हारे एनिमल को अभी तक नहीं देखा। ये जवाब बहुत ही शांतिपूर्ण तरीके से उस ओल्ड मैन ने दिया। द मर्चेंट आस्क हिम, तो जो वो दो व्यापारी थे उन्होंने पूछा, do you think we are fools to believe your story? क्या तुम्हें हम पागल दिख रहे हैं जो तुम्हारी बात पर यकीन कर लेंगे? And they dragged him to the Khalifa's court. और उन्होंने वहाँ से उसको उठाया और खलीफा के कोर्ट में उसको ले गए। The Khalifa listen to the merchant story. तो जो खलीफा थे उन्होंने पूरी कहानी सुनी जो कि उन्हें व्यापारियों ने सुनाई। Then he turn to the old man and ask him whether he had seen the camel. और वो ओल्ड मैन की तरफ मुड़ा खलीफा और उनसे पूछा कि क्या तुमने इससे पहले कभी इस कैमल को देखा है? The old man said he had never seen in this in his life. उसने कहा नहीं, मैंने कहीं नहीं देखा अपनी पूरी ज़िंदगी में, इससे पहले मैंने इस ऊँट को कहीं नहीं देखा। How do you know The camel is lame in one leg तो फिर तुम्हें कैसे पता कि जो ऊँट है वो एक पैर से लंगड़ा है? The Khalifa asked खलीफा ने पूछा। I looked at the footprint one on the sand said the old man उसने कहा, बूढ़े आदमी ने कि मैंने उसके पद चिन्ह देखे रेत पर। And one of them could hardly be seen और उन चारों फुटप्रिंट में से एक जो फुटप्रिंट था, वो बहुत ही हल्का दिखाई दे रहा था। The Khalifa smiled and asked why the old man thought the camel was blind in one eye खलीफा ने मुस्कुराते हुए दूसरा प्रश्न किया कि तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि जो ऊँट है वो एक आँख से अंधा है? The animal had eaten the leaves of the bushes only on one side of the road said the old man. उसने कहा कि जो जानवर है आपका, उसने केवल और केवल एक ही साइड की पत्तियाँ खाई थी पूरे रोड की। उसने दूसरी साइड की पत्तियों को नहीं खाया था। Why did you think the camel was carrying wheat and honey और तुम्हें ऐसा क्यों लगा कि जो कैमल है उसने शहद और आटा मतलब या सॉरी गेहूँ ही अपनी पीठ पर लाद रखे हैं? आस्क द खलीफा खलीफा ने पूछा। I saw ant carrying fallen grain of wheat from one side of the road said the old man मैंने देखा कि चींटियाँ जो है एक कतार बनाते हुए गेहूँ के दानों को ले जा रही हैं। ओल्ड मैन ने जवाब दिया। And there were bees flying around the other side और उनके साइड में ही मक बीज मतलब मधुमक्खियों की जो लाइन है, वो उस चींटियों के साथ में उड़ती चली जा रही है। I suppose said the Khalifa तो उसके बाद वो कहते हैं कि मैंने ऐसा सपोज़ किया। कौन? ओल्ड मैन कहते हैं खलीफा को। Yes your honour said the old man जी हाँ मैंने ये सब अपनी जो अनुभव है उससे कहा। The Khalifa then turn to the merchant and said तो खलीफा जो व्यापारी थे उनकी तरफ़ मुड़े और उन्हें कहा this man had made use of his eyes to look at thing यह जो बूढ़ा आदमी है, इन्होंने अपनी आँखों का इस्तेमाल किया है चीज़ों को देखने के लिए। You have eyes too आप लोगों के पास भी आँखें हैं। यूज़ देम उनका इस्तेमाल कीजिए। You will find your animal तो तुम्हें भी तुम्हारा एनिमल मिल जाएगा। And he sent them away और खलीफा ने तीनों को वहाँ से भेज दिया। तो ये एक छोटी सी स्टोरी थी। इसके बाद हम इसका नेक्स्ट पार्ट में इसकी एक्सरसाइज देखेंगे। Thank you so much.